Student, welcome to uniteclasses। तो पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको क्या पढ़ा था, डबल कॉलम कैश बुक की फॉर्मेट पढ़ाई थी और उसमें एंट्रीज कैसे जाएगी वो पढ़ाई थी। तो अब हम करने वाले हैं ncert chapter 4 question number, sorry ncert chapter 4 question number 4, question number 4 1 2 3 मैंने क्वेश्चन डाल दिया है कैश बुक के ऊपर और उसकी फॉर्मेट भी मैंने समझाई थी और 1 2 3 चैप्टर्स भी मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं। अब हम करने वाले हैं डबल कॉलम कैश बुक का एक सम। तो क्या है, पेज नंबर 153 क्वेश्चन नंबर 4। तो क्या लिखा है, record the following transaction in bank column cash book for December 2016। Number 1, 2016 December business started with cash, मतलब बिजनेस स्टार्ट किया कैश से, तो कैश आएगा। और कौन सी है, 2016 दिसंबर 1, बिजनेस स्टार्टेड विथ कैश, मतलब कैपिटल आएगा। यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, टू कैपिटल अकाउंट। अब क्या लिखा है, कैश लिखा है और 80,000 है, तो हम कैश के कॉलम में 80,000 लिखेंगे। क्या, कैश के कॉलम में, सॉरी कैश के कॉलम में 80,000 लिखेंगे। Next, deposited into bank 50,000, मतलब ये जो 80,000 थे उसमें से 50,000 बैंक में डिपॉजिट किए। तो जब भी हम बैंक में डिपॉजिट करेंगे तो क्या होगा, कैश कम होगा। तो कैश कम होगा तो हम क्रेडिट साइड पे क्या लिखेंगे, अपोजिट नेम। पहले तो यहाँ पे लिख दूंगा 2016 दिसंबर, डेट इज 04 4, डिपॉजिटेड इनटू बैंक। तो एंट्री क्या होगी, bank account debit to cash account. तो बैंक अकाउंट के डेबिट साइड पे जाके लिखेंगे क्या, टू कैश अकाउंट, और अमाउंट लिखेंगे बैंक की कॉलम में 50,000, अमाउंट लिखेंगे बैंक की कॉलम में 50,000, और कैश के अकाउंट, कैश के कॉलम में जाके हम क्रेडिट साइड पे लिखेंगे बाय बैंक, क्या है अमाउंट 50,000 इन कैश के कॉलम में, डेट 04। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, received cash from Rahul 1000, cash से कैश मिला किससे, राहुल से 1000, तो कैश मिलेगा तो डेबिट साइड पे क्या लिखूंगा, टू राहुल अकाउंट कितना है, कैश मिला है मतलब कैश के कॉलम में लिखेंगे। Date is tenth December, tenth December. Next, next क्या है, बॉट गुड्स फॉर कैश। कैश से हमने गुड्स परचेज किया, तो कैश से परचेज किया तो यहाँ पे आएगा, सॉरी कैश से परचेज किया मतलब कैश जाएगा तो कैश अकाउंट क्या होगा, क्रेडिट होगा। क्या होगा, क्रेडिट होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बाय परचेज अकाउंट। अमाउंट क्या है, अमाउंट इज 8000 और कैश दिया है हमने तो कैश में से 8000 लिखेंगे। क्या लिखेंगे, कैश के कॉलम में 8000 लिखेंगे। अगर चेक दिया होता तो ये 8000 कहाँ पे आता, बैंक के कॉलम में आता। Next date is fifteenth. On twenty second December bought goods by cheque. अब चेक से परचेस किया गुड्स तो क्या लिखूंगा यहाँ पे, बाय परचेज अकाउंट। अब किसे परचेज किया है, चेक दी के परचेज किया है, मतलब बैंक के कॉलम में अमाउंट जाएगी। Amount is 10,000 and date is twenty second. Next twenty fifth December paid to Shyam by cash. Shyam को पे किया कैश से ऑन ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर, तो पेमेंट हुआ, तो पेमेंट मैंने आपको बताया था ये रिसिप्ट साइड है हमारी और ये पेमेंट साइड है। यहाँ पे क्या लिखूंगा, by Shyam account, amount is 20,000। अब किसे पे किया है, चेक से किया है या कैश से किया है, तो paid to Shyam by cash, amount 20,000, 20,000। अगर चेक से पे किया होता तो 20,000 ये कॉलम में नहीं आता, कौन से कॉलम में आता, बैंक के कॉलम में। Next draw from bank for office use, मतलब पैसा निकाला है बैंक में से ऑफिस यूज के लिए थर्टीएथ डेट को, तो ये कॉन्ट्रा एंट्री हुई। तो जैसे ये कॉन्ट्रा एंट्री हुई तो आप यहाँ पे क्या लिख दो, सी लिख दो क्या। अब डेट कौन सी है, डेट इज थर्टीएथ, तो एक एंट्री इधर आएगी और एक एंट्री इधर आएगी। क्यों, क्योंकि कैश आएगा और बैंक में से पैसा कम होगा, तो जब भी कैश बढ़ेगा तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, to bank account, amount is, amount is 2000, amount is 2000, और यहाँ पे लिखूंगा by cash account, amount is 2000, और ये कॉलम बैंक के कॉलम में। अब ये कौन सी एंट्री है, कॉन्ट्रा एंट्री है। यहाँ पे हम कॉन्ट्रा एंट्री में क्या लिखेंगे, सी सी लिखेंगे दोनों साइड पे।
Last entry thirty first December rent paid by cheque. अब रेंट पे किया है चेक से, तो ये भी हमारा पेमेंट है, तो thirty first December by rent account, cheque से पे किया है, अमाउंट इज वन थाउजेंड, चेक से पे किया है तो बैंक के कॉलम में आएगी। अब हम क्या करेंगे, अब हम फाइंड आउट करेंगे बैलेंस। तो पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे कौन सी साइड का टोटल ज़्यादा है, एटी थाउजेंड, एटी थ्री थाउजेंड और उधर है सिक्सटी थाउजेंड। यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, एटी थ्री थाउजेंड और इधर आएगा एटी थ्री थाउजेंड। नेक्स्ट कौन सी साइड पे ज़्यादा है, टेन थाउजेंड, थर्टीन थाउजेंड और फिफ्टी थाउजेंड। इस साइड भी यही ज़्यादा है, फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड। अब क्या है, एटी थ्री थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड। ये कौन सा बैलेंस है हमारा, ये डेबिट बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस। तो ये हमारा डेबिट साइड का टोटल हुआ। अब हम चेक करेंगे क्रेडिट साइड का टोटल। तो क्रेडिट साइड का टोटल क्या होगा, क्रेडिट साइड का टोटल है fifty thousand plus eight, fifty eight, fifty eight plus twenty, तो कितना होगा, सेवेंटी एट, सेवेंटी एट थाउजेंड। क्या होगा, सेवेंटी एट थाउजेंड। और इस साइड का थर्टीन थाउजेंड, क्या है, थर्टीन थाउजेंड। तो अब हम बैलेंस निकालेंगे, तो डेफिनेटली क्या है, डेबिट बैलेंस ज़्यादा है, तो हमारा बैलेंस कौन सी साइड आएगा, क्रेडिट साइड पे। यहाँ पे लिखूंगा बाय बैलेंस सी डी, क्या, बाय बैलेंस सी डी। आपको क्या लिखना है, cash in hand, cash at bank. क्या, cash in hand and cash at bank. तो अब अमाउंट क्या निकल रही है, zero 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 five, five thousand निकल रहा है। और यहाँ पे zero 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 seven three, thirty seven. तो कैश इन हैंड क्या है हमारे पास, कैश इन हैंड है फाइव थाउजेंड और कैश एट बैंक क्या है, cash at bank is thirty seven thousand. अब यहाँ पे कैश का बैलेंस ऑलवेज क्रेडिट साइड पे आपका निकलेगा, बट बैंक बैलेंस हो सकता है कि आपका इस साइड पे आए। तो अगर इस साइड पे बैंक बैलेंस आए तो आप क्या लिखोगे, to balance C D bank overdraft. क्या लिखना है, बैंक ओवरड्राफ्ट। और आप अमाउंट कौन से कॉलम में लिखोगे, बैंक के कॉलम में। तो सिंपल आपको याद रखना है क्या, जब भी आपका बैलेंस आए, कैश, अ, कैश का बैलेंस तो ऑलवेज इस साइड पे आएगा। अगर बैंक का बैलेंस आपका डेबिट साइड पे आता है तो आप क्या लिखोगे, to balance C D bank overdraft. तो इस वाले वीडियो में हमने क्या किया, क्वेश्चन नंबर फोर किया। अब नेक्स्ट वीडियो से हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव।